हेलो दोस्तों, welcome back to my YouTube channel. दोस्तों अगर आप लोग हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, साथ में बेल आइकन दबाना ना भूलें, जिससे नए नए अपडेट आपको मिलते रहें। दोस्तों आज हम patang बनाने वाले हैं। patang बनाने के लिए हमारे पास कलर मेट पेपर है और पेपर को हम मोड़ देंगे और फिर स्टिक से इसको हम नाप लेंगे कि हमारा पेपर जो मोड़ हम इसको मोड़े हैं तो ये बराबर है या नहीं। दोस्तों इसको मोड़ने के बाद इसके दोनों अगल बगल साइड वाले हिस्से को इसको हम कट कर देंगे। पूरा कट करने के बाद पेपर हमारा कुछ इस तरह से दिखेगा। पेपर को हमने खोल लिया है और फिर एक बार इसको हम फिर से मोड़ लेंगे और मोड़ने के बाद ऊपर वाले सिरे को एक बार फिर से हम हल्का सा मोड़ देंगे। इसको अच्छे से मोड़ने के बाद इसको हमें कट कर देना है कैंची से। कट करने के बाद पेपर हमारा कुछ इस प्रकार से दिखेगा। दोस्तों स्टिक को उठाकर हम इसको नाप लेंगे। तो दोस्तों यहाँ पर हमारा स्टिक छोटा है और कागज़ थोड़ा लंबा। तो एक बार हम ये भी स्टिक हमारा छोटा हो गया। तो दोस्तों घबराने की कोई बात नहीं है, हम इसको फिर से मोड़ लेंगे। और इसके साइड वाले हिस्से को एक बार हम फिर से मोड़ देंगे। तो दोस्तों इसको हम तो दोस्तों इसे हमने मोड़ दिया है और फिर कैंची से इसे हमको कट कर देना है। तो कैंची से हमें इसको पूरा कट कर देना है और फिर कट करने के बाद इसके साइड वाले हिस्से को हम बाहर निकाल देंगे और फिर पेपर को एक बार हम फिर से खोलेंगे। तो हमारा पेपर कुछ इस प्रकार से दिखेगा और स्टिक को उठाकर बीच में इसको हम चिपका देंगे। आप चाहें तो गोंद से इसको चिपका सकते हैं या फिर टेप से। तो हम यहाँ पर इसको टेप से चिपकाने वाले हैं।
तो गाइस टेप से हम इसको थोड़ा थोड़ा सा कट करके इसको इस पर चिपका देंगे, जिससे हमारा स्टिक और कागज़ एक में चिपक जाए। तो चिपकाने के बाद कुछ कागज़ हमारा इस प्रकार से दिखेगा और फिर एक स्टिक को उठाकर ऊपर वाले हिस्से पर हम इसको लगा देंगे और दोनों साइड से इसको चिपका देना है। ये भी आप चाहें तो गोंद से चिपका सकते हैं या फिर टेप का इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हम यहाँ पर भी टेप का इस्तेमाल कर रहे हैं। तो दोस्तों हमारा स्टिक जो है दोनों चिपक गया है और फिर कुछ पतंग हमारा इस प्रकार से दिख रहा है। और नीचे वाले हिस्से को तो स्टिक थोड़ा हमारा लंबा था तो उसे हम तोड़कर और उसके धागे को कट कर देंगे और फिर टेप से उसके नीचे वाले हिस्से को चिपका देंगे ताकि कागज़ और स्टिक आपस में चिपके रहें, अलग ना हो। तो इसको हमने चिपका दिया है और आज अभी कुछ यहाँ पर और लगाना बाकी है इसका पूंछ। तो इसके पूंछ बनाने के लिए हमें कागज़ को कट कर लेना है। कागज़ को कट करने बाद इसको हम फिर से मोड़ देंगे और फिर कट कर लेंगे कुछ इस, इस प्रकार से। तो कट करने के बाद इसको हम यहाँ पर टेप से चिपका देंगे, अच्छे से चिपका देंगे और एक पीछे से, ताकि पूंछ छट्टा हमारा निकले ना। तो दोस्तों चिपकाने के बाद हमारा पतंग रेडी हो गया। वीडियो आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।